आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Question में हमको ए वेक्टर और बी वेक्टर गिवन है, क्लियर। देन आपसे बोला जा रहा है यहाँ पर द vectors, तीन vectors आपके पास है यहाँ पर, ये फर्स्ट वेक्टर है, ये फिर second vector and third vector. और ऑप्शन है आपके पास देख लें आप, है ना, म्यूचुअली परपेंडिकुलर होंगे, कोप्लेनर होंगे, पैरेललोपाइप फॉर्म करेंगे वॉल्यूम सिक्स का या फिर वॉल्यूम थ्री का। तो देखिए यहाँ पे हम क्या करते हैं, जो वन बाई वन इन सभी vectors को सॉल्व करते हैं। तो फर्स्ट जो वेक्टर हमारे पास चल रहा है इसकी बात करते हैं, क्लियर। तो फर्स्ट वेक्टर जो आपके पास चल रहा है, देखो सिंपल आप क्या करें, इसको आर वन वेक्टर ले लो। आर वन वेक्टर कैसा होगा, देखो ए वेक्टर का डॉट प्रोडक्ट चल रहा है आई कैप के साथ, तो इसको जब हम डॉट प्रोडक्ट करते हैं तो डॉट प्रोडक्ट में क्या करते हैं, आई कैप आई कैप वालों को साथ में मल्टीप्लाई करते हैं, फिर जे कैप जे कैप वालों को, फिर के कैप के कैप वालों को, और उनको ऐड कर लेते हैं। तो ए वेक्टर के साथ जब आप आई कैप का डॉट प्रोडक्ट करोगे तो क्या आएगा, सिंपल बस आई कैप आई कैप वाले आएंगे, मतलब वन इंटू वन तो वन ही आएगा, तो ये बनेगा वन इंटू आई कैप, मतलब सिंपल आई कैप बन जाएगा। प्लस फिर देखो A vector dot J cap, तो वही बात है फिर से आपके पास ए वेक्टर तो ये चल ही रहा है, इसका डॉट प्रोडक्ट जे कैप के साथ करूंगा तो क्या आएगा वन, और वन के साथ जे कैप मतलब जे कैप बन जाएगा। फिर आपके पास A vector dot K cap, तो वहां पे भी क्या आएगा वन आएगा, तो वन आपके पास के कैप मतलब के कैप आ जाएगा। ये तो हो गया फर्स्ट वेक्टर, क्लियर। ऐसे हम बात करते हैं सेकंड वेक्टर की, आर टू वेक्टर देखो कैसा होगा ये, बी वन आई कैप, तो देखो आई कैप और बी वन है ना, बी वन वेक्टर पूरा और आई कैप के साथ लोगे तो वन इंटू वन, तो वन के साथ आपके पास मतलब ये आई कैप बनेगा सिंपल। फिर आप क्या करेंगे, बी टू या बी के साथ जे कैप तो माइनस वन आएगा इस बार, तो माइनस जे कैप। फिर क्या होगा, आप बी थ्री या बी के साथ के कैप लेंगे तो बी वाले में तो के कैप है ही नहीं, तो जीरो के साथ के कैप मल्टीप्लाई होगा तो जीरो, तो ये सिंपल जीरो के कैप बन जाएगा। और आपके पास जो थर्ड वेक्टर है आर थ्री वेक्टर बोल देते हैं इसको, ये है I cap plus J cap minus two K cap, clear. तो देखें सबसे पहले हम क्या करते हैं, इसमें म्यूचुअली परपेंडिकुलर के लिए इसको चेक करते हैं। तो म्यूचुअली परपेंडिकुलर के लिए अगर आप चेक कर रहे हैं तो आपके पास R one dot R two, R one dot R three और R two dot R three कितना बनना चाहिए, जीरो आना चाहिए। तो ठीक है, देख लेते हैं यहाँ पर। सबसे पहले R one dot R two की बात करते हैं, तो दोनों का डॉट प्रोडक्ट होगा तो आई कैप आई कैप वाले साथ में सॉल्व होंगे तो वन इंटू वन मतलब वन आएगा। फिर जे कैप जे कैप वाले साथ में सॉल्व होंगे तो माइनस वन आएगा, और के कैप के कैप वाले साथ में सॉल्व होंगे तो जीरो आएगा, तो ये बन रहा जीरो। ठीक है, ये आपके पास फर्स्ट रिजल्ट जीरो बन गया। ऐसे R one dot R three ये आपने चेक किया, ये जो फर्स्ट वाला आपके पास जीरो बना है, है ना, इससे पता क्या लगा, इसको भी नोट कर लो आप। इससे हमको ये पता लग रहा है क्लियरली यहाँ पर देखो दोनों जीरो वेक्टर तो है नहीं इनमें से कोई भी, तो इसका मतलब ये दोनों कैसे होंगे, परपेंडिकुलर होंगे, क्लियर। ऐसे अब हम बात करते हैं आर वन और आर थ्री की। R one vector dot R three vector करो dot product, I cap I cap के कोफिशिएंट मतलब प्लस वन, फिर जे कैप के कोफिशिएंट फिर से प्लस वन, फिर के कैप के coefficient one into minus two minus two आ रहा है, तो ये भी जीरो बन रहा है। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब आर वन और आर थ्री भी क्या हो गए, परपेंडिकुलर हो गए।
ठीक है, और लास्ट अब बात कर लेते हैं हम यहाँ पर R two vector dot R three vector की। तो आर टू आर थ्री का डॉट प्रोडक्ट करो, देखो सबसे पहले आपके पास क्या चल रहा है, आर टू में चल रहा है वन और आर थ्री में भी वन, आई कैप के जो कोफिशिएंट है मतलब वन, फिर जे कैप के कोफिशिएंट देखो माइनस वन और वन मतलब माइनस वन, और के कैप के coefficient zero into minus two मतलब जीरो, तो ये भी जीरो आ रहा है आपके पास। तो इसका मतलब आर टू वेक्टर भी परपेंडिकुलर है किसके, आर थ्री वेक्टर के। तो यहाँ से हमारे पास क्लियरली हमको पता लग रहा है आर वन आर टू का, आर टू आर थ्री के और आर थ्री आर वन के परपेंडिकुलर है। तो इसका मतलब आपके पास R one vector and R two vector and R three vector, मतलब तीनों vectors कैसे होंगे, म्यूचुअली परपेंडिकुलर होंगे। तो R one R two vector and R three vector are mutually perpendicular, ठीक है, म्यूचुअली परपेंडिकुलर होंगे। तो इसका मतलब आपके पास ऑप्शन नंबर वन जो है ये तो करेक्ट हो गया। अब देखो जब आपके पास म्यूचुअली परपेंडिकुलर चल रहे हैं vectors, तो इसका मतलब कोप्लेनर तो नहीं होंगे। कोप्लेनर अगर आपके पास तीन वेक्टर कोप्लेनर है तो फिर वो म्यूचुअली परपेंडिकुलर नहीं हो सकते, तो इसका मतलब ये तो रॉन्ग हो गया। अब बचा आपके पास ये जो तीनों वेक्टर हैं जो म्यूचुअली परपेंडिकुलर हैं, जो पैरेलल पाइप ड्रॉ करेंगे है ना, उनका वॉल्यूम, तो उसके वॉल्यूम का फॉर्मूला होता है हमारे पास स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट, ठीक है, उन तीनों का स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट जो होता है वही क्या होता है हमारे पास, उनका वॉल्यूम होता है। तो ठीक है, वॉल्यूम भी हम चेक कर लेते हैं एक बार, ठीक है। तो ये तो म्यूचुअली परपेंडिकुलर तो आपके पास आ ही गया था, ये एक ऑप्शन तो करेक्ट हो ही चुका है। नाउ वॉल्यूम फाइंड करना पैरेलल पाइप है ना, पैरेलल पाइप जो आपके पास है इसका वॉल्यूम, तो इसका वॉल्यूम होगा आपके पास R one vector, R two vector, R three vector का स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट, ठीक है। तो स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट देखें R one R two R three, सबसे पहला वेक्टर है I cap plus J cap plus K cap, और इसमें भी हम क्या करेंगे, इनका अगर आपको स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट आप फाइंड कर रहे हैं तो पहले तो दो का क्रॉस प्रोडक्ट फाइंड कर लें, फिर उसका तीसरे के साथ क्या करेंगे डॉट प्रोडक्ट, यही मेथड है हमारे पास, ठीक है। तो ये होता है हमारे पास R one dot R two cross R three, ठीक है। तो आप क्या करेंगे, इसको यहाँ पर वन नंबर दे देते हैं हम, पहले हम फाइंड कर लेते हैं यहाँ पर R two cross R three. तो आपके पास क्रॉस प्रोडक्ट सॉल्व होता है डिटर्मिनेंट से। फर्स्ट रो होती है हमारे पास I cap J cap K cap, second row में आर टू के जो कंपोनेंट है स्केलर कंपोनेंट वो लेंगे, तो आर टू में देखो क्या आ रहा है वन माइनस जीरो, तो वन माइनस जीरो लिया। फिर आर थ्री के कंपोनेंट जो पीछे वेक्टर है तो वन वन माइनस टू, ठीक है, तो ये लिया हमने यहाँ पर वन वन माइनस टू।
सॉल्व कर लेते हैं, आर वन से इसका एक्सपांशन कर लेते हैं, तो आई कैप के साथ देखें कितना होगा, टू माइनस जीरो तो two, minus J cap, J cap के साथ देखें कितना आएगा, माइनस टू माइनस जीरो तो माइनस टू आएगा, प्लस के कैप, के कैप के साथ आएगा ये वन माइनस माइनस वन तो टू हो जाएगा। क्लियर। तो हमारे पास ये जो वेक्टर आ रहा है R two cross R three, ये आ रहा है two I cap plus two J cap minus two K cap. Clear. अब इसको हम पुट कर देते हैं कहाँ पे, वन में, तो ये बता दिया हमने पुट इन वन। इक्वेशन वन में पुट करेंगे तो हमको वॉल्यूम फाइंड करना था पैरेलल पाइप का, तो वॉल्यूम का फॉर्मूला जो आपने नोट किया था उसमें बस वैल्यूज पुट कर लेते हैं। तो पहला वेक्टर तो है हमारे पास आर वन वेक्टर, तो आर वन वेक्टर कैसा आया था देखें ऊपर ही ऊपर, I cap plus J cap plus K cap, इसका dot product R two cross R three के साथ, तो two I cap plus two J cap minus two K cap. Clear. I cap I cap वाले साथ में मल्टीप्लाई होंगे तो प्लस टू, जे कैप वाले साथ में मल्टीप्लाई होंगे तो प्लस टू, और के कैप वाले साथ में मल्टीप्लाई होंगे तो माइनस टू। तो ये आ रहा है हमारे पास कितना, टू यूनिट। क्लियर। पैरेलल पाइप का जो हमारे पास वॉल्यूम यहाँ पर आ रहा है ये कितना आ रहा है आपके पास, टू यूनिट वॉल्यूम आ रहा है। ठीक है, एक बार कैलकुलेशन भी देख लें हम यहाँ, वन माइनस वन और वन वन माइनस टू आपके पास यही था। ठीक है, इसको सॉल्व किया था आपने, तो पहला आई कैप के साथ जब आपने लिया था तो टू आया था, जे कैप के साथ लेंगे तो माइनस टू ही आ रहा था, और के कैप के साथ हमारे पास वन प्लस वन हो गया था टू। ठीक है, तो यही वैल्यूज आपके पास आई थी। हाँ देखो यहाँ जब आप इसको नोट कर रहे थे प्लस टू के कैप है, देखो इसको ये के कैप कैसे चल रहा है आपके पास, प्लस टू के कैप चल रहा है, तो प्लस टू चल रहा है तो फिर आप यहाँ भी प्लस टू लगा लें और इसको सोल्व करेंगे तो ये प्लस टू हो जाएगा। तो वैल्यू कितनी आ जाएगी, वैल्यू आ जाएगी हमारे पास सिक्स यूनिट। ठीक है, तो वॉल्यूम आपके पास सिक्स यूनिट आ रहा है, है ना, और म्यूचुअली परपेंडिकुलर तो आ ही रहा है, तो आपके पास ऑप्शन थर्ड भी करेक्ट है और फोर्थ ऑप्शन इनकरेक्ट है क्योंकि वॉल्यूम जो है वो सिक्स है। तो यहाँ अगर हम बात करें तो option number one and option number third are correct options.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।